हाई एवरेवन वेल्कम बैक टू रब के मिया अच्छा वीडियो मेदे अपन डिसकस करना रहोत स्टेड बोर महराष्ट्र स्टेड बोर 12 स्टैंडर्ड सा लेशन नमबर वन इन वन चॉट वीडियो मनचेश एका सिंगल वीडियो मेदे हाँ लेशन संपवन आ रहा है तो बिफोर वी स्टार्ट वीडियो हाँ वीडियो कुनी बगावा त्या बंदर मी पहला सांतो तर समझा तुम्ही आप्तापरेंद तहाँ लेशन कदिस बगित लेता लाईए और फ तुम्ही अल्रेडी हाँ चाप्टर शिकले लाहाँ मेभी ऑफलाइन पैटन मदे ओनलाइन पैटन मदे आणि अत्ता तुम्हाला एक क्विक रिवीजन रिक्वाइर आहे आता ती क्विक रिवीजन मेभी इन टम्स ऑफ सीटी एक्जाम असु चकते कि थोड़ा जिवसाद तुम्ही सीटी एक्जाम आहे त्या साथी एक क्विक रिवीजन पाई चे कि वहां बोर एक्जाम साथी रिक्वाइर असल और एल्स तुम्ही एक्जाम आहे कूंती तड़ी कि जा साथी तुम्हाले एक क्विक रिवीजन पाई चे तर न किस हाँ वीडियो तुम्ही रेफर करूँ शकता okay so now we will start with lesson तर पहले तर काया ही वर solid state बगा अपलेगड़े 11th standard मदे डेफिनेशन होती matter ची matter काया सतर तर something that has mass as well as volume okay एक खादा अब्जेक की जाचा करे mass अनी volume आहे तर त्याला आपन मन्तो matter अता हाजो matter आहे based on its state classify करतो आपन तीन category मदे जासतात gas liquid आणी solid त्याप एकि gas आणी liquid हाजो section आहे आपन 11th standard मदे study करतो underpart states of matter आहनी 12th standard मदे आपन डिसकस करतो है about solids okay now solids काया सतर तर अशे अब्जेक्ट असा matter की जाचा मदे अपले आला strong intermolecular forces दिस्चिर okay जाचा मदे अपले आला strong intermolecular forces सस्तात you can see here तर तोस्तो solid also solids मदे वी हाव definite shape and size जर आपन solid पदल discuss करतो है तो अशा object की जाथा shape आणी size fix आहे okay ती change होत नहीं है size की वाशेप change होत नहीं है तर अशा object ला आपन भंटो solid है अस्तात अपले solid now जे काही solids आहेत ते एकतर atoms पासुन बन लेले अस्तिल those are made up of atoms ions and molecules एकता atoms शे बन लेले अस्तिल ions शे बन लेले अस्तिल की वा ते molecules शे बन लेले असुश अकतात now हे जे काही solid substances आस्तात तानना majorly आपन दोन कैटेगरी मदे classify करतू उन्ट्या दोन कैटेगरी आहेत त्या तर एक आहेत अपलेकरे crystalline solid एक आला महिनारे आपन crystalline solid आणि सेकेंड आस्तात amorphous solid one of them is term as crystalline आणि दूसरे आहेत अपलेकरे amorphous solid काई difference आहेत आचा महिने तर first and most important difference येतो in terms of arrangement of constituent particle बगहरे ये जे बाजुला टेक्सबुक ओपन के ले तैची font size खुपत छोटी है तुम्हाला नक्किस ती वीडियो मदे दिसून येनार नाही तर तुम्हाला आसेल तो यू कान रेफर कि exactly आपन कॉनिटा सेक्शन पदल डिसकस करतो है ओके लस वन मोर थिंग कि हाजो वीडियो आहे याँ वीडियो मदे मी फक्त थेरी डिसकस करना राहे mcq discussion साथी एक separate वीडियो आसेल तैचा मदे आपने एक assignment गहुँँ आनि तैचा मदे मेंली फक् crystalline solid काय मतला अपन पहला जी काई arrangement of constituent particle आहे ती arrangement अपले इथे इससे regular pattern मदे प्लस जी particle ची order आहे ती order अपलेकड़े असते long range मदे खूप सारे range परंत हे पार्टिकल जी आहे ती regularly अरेंज जाले ले असतेल whereas if we talk about amorphous substance तो amorphous substance मेंदे काय होता तो इथे जी particle ची arrangement आहे ती generally आसते irregular आणि overall आपने असम हनुश रखतों कि ही जी order आहे ती short range order आसते ओके आता यहां order सा जो impact आहे तो तैचा melting point गोर होतो since crystalline solid मधे अपले एकड़े प्रॉपर एक regular order में इते तैचा melting point जो उसतो melting point का है तो अस टेंप्रेचर जीवा आपले जे solid आहे ते liquid मधे convert होता हो तर ही value अप्याला crystalline solid मधे एक fixed sharp value में इते तेच आपने ज़र बगितला amorphous solid मधे तुम्हीं बगू शकता ही ते खाली amorphous solid मधे तर इथे एक certain temperature interval में इतो और वी कैन से एक range of temperature एक certain range of temperature असते कि त्या range मधे अपला amorphous solid liquid मधे convert होता ही this is about melting point MCQCID important है हापन तर इंटर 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 इंटर्स अब्रोपर्टी जे काई असताद आपले कि crystalline solids जे काई असताद अपले इस crystalline solids आर अन आईसोट्रोपिक तर ना काई में तो आपन अन आईसोट्रोपिक वेरास amorphous solid असताद आईसोट्रोपिक solid ग्ոगी, नो फिकाई अनिसोट्रोपिक ओर आसोट्रोपिक तर जेवर आपन प्रॉपर्टीस साम मेजरमेंें कर तो हो ४ले हैं वे बिमेजर शर्टन आपन आपन बीजर कर तो है और ती मेजर करता ना समझा मी त्या प्रॉपर्टी मेजर मेन ची डायरेक्शन चेंज के लिए लेट tähäne is direction a dash is direction b , this is direction c तरपर्पर nämेजर करती है अहां, ने बीजर डायरेक्शन चेंज करती है त्या प्रापरिटेशची व्यू चेंज होती है त्या प्रापर्पर्टी चेंज ले है यह प्रापर्परिट जी आहे चेंज वीद डायरेक्शन तर आशा सब्स्टेंस ला आपन महंटो अनाइसोत्रोपिक सब्स्टेंस आणि यह क्रिस्टलाइन सॉलिड मदे आपलेला अबज़र होता आथा है का अबज़र होता तरह ची इथे तुम्ही एक डायग्राम बगू शकता इथे एक डिझा डिफ्रेन डिफरेन डिफर्न डिछद अपलेला ला yeah फिppe अरेंज्मेंट अहे a तो b ही एक आरेंज्मेंट अहे अपलेगड़े c2d और ला direction दिश्टे, not arrangement, but direction दिश्टे, e to f आता ह्या प्रत्यक लाइन वर्ती, जर आपन पार्टिकल बगित ले तो भगा, a to b, a to b ला, we will find only rare particles c to d, c to d ला, आपने ला फक्त ब्लु पार्टिकल दिश्टे वेराज, e to f मधे, आपने ला ब्लु आणी रेर, और इटर्नेट पार्टिकल दिश्टे तर हैता मीनिंग काय बनतो, कि जर्शी आपन डारेक्शन चेंज करतो है तर शे जे पार्टिकल्स आपनेला अबजर होता है, ते डिफ्रेंट डिफ्रेंट पार्टिकल्स अबजर होता है त्या में तितुन जा प्रपर्टिस डेवलप होता है, तर त्या प्रपर्टिस पन काय होना रहे तर चेंज होना रहे, डिफर करना रहे तर अससदार अबजड हो तो तो त्याला काय भानाई है, तमद आनायोट्रोपिक सप्स्टांसेसłem कुठह दिर सनाँ रहे, तो तै आपन अबजड करता है, इनस्टाइन सालिड, तो हमैं शृस्टाइण सालिडire में तै सम्क शृस्टाइण सालिड में बढग एकाता है Спасибо, पेज बाती तर ही जी काई arrangement आहे this is not a regular arrangement एक irregular arrangement आहे तामे इथे कुंटा ही direction ने आपन जर मेजर केल आपन तर ही जी property आसते ती average property आसते ओके ही property कशी आसते तर एक average property आसते आयाणि इरिस्पेक्टिव आफ direction ती property सेम अत्रा थे ओके इते काई मुण शक्ता आपन तर इरिस्पेक्टिव आफ डायरेक्शन जा डायरेक्शन मधे मेजर करता है त्याच्छा इरिस्पेक्टिव मधे property remains same तर ही अशी condition असेल तर त्याला मुंता आपन आइसो ट्रॉपिक सब्स्टंसेज जे आप पर आला कुठे अब्जर होना रहे ता वी आर गोईं तो अब्जर दाइट इन केस ओफ आमोर्फोस solids ओके होता अबाउट क्रिस्टलाइन और अमोर्फोस सॉलिड आता क्रिस्टलाइन सॉलिड मधे बगाई इथे एक अपन नवीन टेक्स्बुक मधे टर्म बगत तो है क्रिस्टलाइन सॉलिड मधे अपनले ही ये टर्म देश से Isomorphism and Polymorphism आता काई difference आघ दोगाद मधे Isomorphism काय है और पॉलिमव्फिज आज तो है तो बगाई दे सम्झन गया Iso-ана मेनिग काय बनतो Iso is same आनि POLY, Poly stands for meaning अनि दोगाद मधे आखय, Morph Morph sense meaning अस तो form or we can say structure तो और चैस्टासाट सेयोगा क्रिस्टल स्ट्च्च्च्च्च्चर शैया सेयेखा सैमें। isomorphism इथे जे एक्जाम्पल दिले ले आहेत naf-mg-o आणी na-no-3-c-a-c-o-3 इस आर इंपोर्टन एक्जाम्पल्स mcq मदे अपले हे डायरेक विचादे लाता अथा तो तया साथी हे इंपोर्टन आहे naf-mg-o that is one example आणी na-no-3-c-a-c-o-3 काया हे एक्जाम्पल तर डिफ्रेंट सब्स्टन्स आहे पन ट्यांसे क्रिस्टलाइन स्टक्चर सेम आहे तर तेस हाला अपले साथी isomorphism सेकेंड आहे अपले करें polymorphism polymorphism काया हे तर एकत सब्स्टन्स single substance बट तैचे डिफ्रेंट क्रिस्टलाइन फॉर्म एककस सब्स्टन्स आहे बट तैचे डिफ्रेंट क्रिस्टलाइन फॉर्म्स द रस्टेल तर त्याला महना है तर पॉलिमॉर्फिजम है चे पन एक्जाम्पल इंपॉर्टन आहे तर अपलेले मसी बिला तैचे मादे एक दिलेला है अपलेले क्यालसाइट अरगनाइट विच इग्जाम्पल ओफ क्यालसियम कार्बोनेट मन्जेज CACO3 बगा इथे पन दिसला होता CACO3 ता तैचे हे दोन डिफरेंट फॉर्म आहे एक आहे क्यालसाइट एक आहे अरगनाइट देन वी हाव अनधर एग्जाम्पल आज अल्फा क्वार्स बीटा क्वार्स आणि क्रिस्टो बेलाइट विच इग्जाम्पल ओफ सीलिका एसा इओ तू सीलिका छे हे तीन फॉर्म आहे तक्वार्स क्वार्स मन्हें दोन अल्फा बीटा आणि क्रिस्टो बेलाइट ऑके देन वी हाव अनधर एग्जाम्पल ओफ कार्बन सुदा हे पॉलिमॉफिजम दाख मैं आउट यूनो चार ओप्शन असेल चार ओप्शन पर की कोंटा आपन कैंसल आउट करू शोकतो त्या टर्म मदे कि दाइमंड ग्राफ़ाइट फ्यूली इन आणी अजुनेक दिले तो दिलेला असेल पार्ट तो कैंसल आउट जाला ठीक है अधा बगा है जेकाई पॉलिम अजुनेक टर्म यूज कोरतो त्याला मुंट आपन आलोट्रोपिक और आलोट्रोपिक फॉर्म्स थे तुझा अपलेल लग्षा थे वाईचे होता आपाउट क्रिस्टलाइन सब्स्टन्स क्रिस्टलाइन सब्स्टन्स मदे आपन एक आइसो मॉर्फिजम आणी पॉलिमॉ आणी जोल आहे क्लासिफिकेशन जया है क्रिस्टलाइन सब्सaríarauen पॉलिद्ज संरोपिकान सब्सावन आपन डिमिंग स्ट सब्स्टन्स क्रिस्टलेथरा기도 धम्स स्टन्स अटे इनेट्वर्क उलिर्द इसोफिड्स काईड्योश अएकट्योंग वाल्युकरी क्लाइडिक in terms of particles काई particles present असता तर इथे present असता ता अप लेगड़े ions कुंटे तर cations आणि anions cations काया है तर having positive charge anions काया है having negative charge okay positively charged cation negatively charged anions तर present अस्तिल तर तोज हाला अपले साथी ionic solid then covalent network solid मदे काया असता तर इथे present असना रायत अपलेकड़े atoms जांचा मदे अपलेला दिस्तो covalent bond अधा covalent bond कुछ उन बनतो तर तो बनतो because of sharing of electron okay electron चा sharing मुए जो bond बनला है तर अधा महन तो आपन covalent bond तर सच ionic bond मदे अपलेकड़े काया असता तर तिथे असता इलेक्ट्र स्ताटिक interaction ता इलेक्ट्र स्ताटिक interaction लग्ष महन है चे कुलंबिक interaction electrostatic मनजे कुलंबिक interaction नं तर molecular solid मदे काया असना रहे तर molecular solid मदे जन्द्रली आपलेकड़े प्रेजेंट आसताथ molecules इथे एक important difference लक्षाद गहेचा है covalent solid मदे atoms आहेद त्या atoms काय करता है long range मदे continuously covalent bond बनोते है या इशे condition असे बगा molecule molecule मदे हे interaction दिसता है हे interaction वेगेद हे interaction आहे molecular interactions तर हा अश्या type सा स्ट्रक्चर बने हाँ आपले साथी molecular solid आणि हे जे continuation मदे structure बनता है हाँ आपले साथी covalent solid लेन अपलेगड़े आहे metallic solid metallic solid मदे काया असना रहा है तब we will have metallic ions metal है metal ची tendencies से to donate electron तो काय करतो electron ला donate करतो और electron डोनेट करून काय करें तो it will form M plus cation बनो रहा है और हे जेका ही cation आहे धोस cations will be present in c of electron और electron का cloud continuous electron चार्ज आहे तैच्छा मदे हे positively चार्ज मेटल्स प्रेजेंट आहे तो बनला अपले साथी metallic solid ओके इत्थुन बरेस सारे mcq चे question बनूँ शक्तात काय काय पॉइंट्स लग्षा ठेवेचेत बगा तर in terms of hardness बगितल तर covalent solid are very hard solid you have to remember this covalent solid का असना रहे तर very hard solid साहे वेराज molecular solids का असना रहे तर ते आहे अपले soft solids covalent जाहे ते hard आहे और molecular का असना रहे तर soft असना रहे आयनिक solid hard and bitter hard आहे पर brittle मंजे काय तो break होग शक्तात okay ionic solid break होग शक्तात और metallic solid जासता तर तेंची एक range जासते कि ते hard पनस्तिल soft पनस्तिल आपटे काही metallic solid soft आहे काही खुपत जासता hard आहे तो variation असना शक्ता in terms of melting points जा बगितल तो generally अपले लाला ionic solid किवा covalent solid मदे high melting point जासेल तोच molecular solid मदे आपलेला काय जिसना राहे low melting point जिसना राहे metallic solid मदे आपलेकरे आपता परत रेंज जासेल कि तो soft hard दोननी होतो तो metallic solid low melting पनस्तिल आणी high melting पनस्तिल आणी high melting पन असना राहेत ता अंतर हावल एक important point आए कि conductivity चा टेंस मादे जार आपने बगितल ता what we observe in terms of conductivity कि ionic solid जाहेत solid state मदे पूर कंड़क्टर साथ ठीक है solid state मदे काया असना रहते पूर कंड़क्टर असना राहेत but melted melt के लिएवर कि वा dissolve के लिएवर they will act as good conductor जस्ता की NACL घेतला salt ता salt जेवा solid असत तेभा it is a poor conductor even we can say insulator आहे कि conduction करना नाही है कधी जेवा तो solid आहे पन ट्याला जेवा आपन dissolve करू जेवा आपन dissolve करतो है तेभा काया असना रहे तो it will act as a good conductor ओके एग्जामपल मनुन आहेत अपले करें NACL-CF2 इथे कुन्टाई आपन एग्जामपल बनावु शकतो आपने ला काय करें तो ग्रूप 1 कि वा ग्रूप 2 मदला मेटल गया जो कैटाईन बन वेल आयनी ग्रूप 17 18 अग 18 नाही ग्रूप 17 कि वा 16 मध हुन we can have anions covalent solid मने बखा तर जनरली ते काया सना रहेत पूर कंड़क्टर सा आहेत जनरली काया है ते पूर कंड़क्टर सा आहेत बट graphite graphite is a good conductor of electricity आणि diamonds वाहे it is good conductor of heat दोलनी पॉइंट लक्षत्थे वाचे बहेरी important point graphite good conductor of electricity diamond good conductor of heat आणि बाकी नॉर्मली ते काया है तर पूर कंड़क्टर साहेत ओके molecular solid always poor conductors ठीक है वेराज metallic solids are always good conductors एक्जामपल मरूंद we can remember here diamond silica इथे हाई अपले आइस बेंजाई काया से है अनि इथे कुंटा ही metal तुम्हीं घे हुशकता ठीक है हे होता अबाउट अपले type of crystalline solids type of crystalline solids तैचा अंतर हाएक अजुन एक छोटा सा पॉइंट तुम्हीं रक्षा ठ्थे हुशकता इन टर्मस ओफ winder wall forces और तैलस मुन्हीं शक्त्वाबन लंडन dispersion forces ते वाले solid है कदी बनता तो जेवहां अपलेग रे non polar molecular cell जो non polar molecular cell ते वहां काय बनना रहे तो लंडन dispersion forces वाले solids तेकन असेल अपलेग रे कि जिते डाइपोल-डाइपोल interaction आए इथे काया है तर डाइपोल-डाइपोल interaction आए जे दिसनार है अपलेदा polar solids मले आणि थर्ड अपलेग रेस्ता hydrogen bonded solids hydrogen bonding वाले solids जे comparatively strongest तील ओके comparatively असना रहे ते स्ट्रांग असना रहे इथे पन अगेन polar molecules तो फक्तर difference काय है तर वी विल हाव highly electronegative fluorine nitrogen की वा oxygen यहां पाई की कुण तड़ी element प्रेजेंट असेल थी थे अल्राइट इत्परेंथ आपन डिसकस केले अबाउट टाइप ओफ क्रिस्टलाइन solid पदल नाव वी विल गो फॉर्दर अडिसकस अबाउट crystal structure टाइप ओफ क्रिस्टल स्ट्रक्चर आणि काय असतर तो बगाता आपन अड़री डिसकस केले हो तो कि क्रिस्टलाइन solid जाहे तैचा मधे वी विल अब्जर रेग्यूलर अरेंजमेंट आता ही जी काई रेग्यूलर अरेंजमेंट असते त्या रेग्यूलर अरेंजमेंट से रिप्रेजेंटेशन असेल रेगुलर अरेंजमेंट जी आहे तया रेगुलर अरेंजमेंट से रिप्रेजेंटेशन आपन करतो तया रिप्रेजेंटेशन ला मनाईचा लैटाइस तो काई जला अपले साथी लैटाइस यहा रिप्रेजेंटेशन मधे यहा रिप्रेजेंटेशन मधे आपन चंस्टिटिट्यान पार्टिकल्स ऐड़ के ले यहां पार्टिकल्स ला मनाईचा बेसिस बगा काय मनतो है? जी रेगुलर अरेंश्मेंट आए टाया रेगुलर अरेंश्मेंट ला काय मनाईचे? इत विल भी टर्म आज लैक्ताइस ती रिकशी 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 करतो तो ती रिकशी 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 बनतो है basis कि इथून आप लेक्रे बनतो crystal structure ये तही का लक्षात तर representation आहे representation मनझे जाल लैटाइस आता मी डाइग्राम चाट अमुर्प मदे दाखो तो ये जे representation आहे this representation will be term as lattice then त्याच्चा मदे पार्टिकल आड के ले constituent particle आड के ले कि तिथून आप लेक्रे काई बनतो है एक बनतो है crystal आथा हाजो का ही crystal आहे crystalline solid आहे तर त्याच्चा मदे आपन अलेरी सांगीत लगी इथे अस्ते आप लेक्रे एक regular arrangement ठीके नाव सिंस इथे आप लेक्रे regular arrangement आहे तर यहा अख्या arrangement मदे complete एक जीकाई arrangement आसेल त्या arrangement मदे आपन एक आसा smallest part घेतला काई केला आपन? एक smallest part घेतला कि त्याच्या repetition ने त्या smallest part चा repetition ने अख्यक crystalline structure बनते है आपलेकडे एक smallest part कि जो अखक रिस्टराइन स्ट्रक्चर देल त्याला काये महनेचे त्याला महनेचे आता unit cell तो काये जाला आपले सेडी तो जाला unit cell आणि हा unit cell आपन हा आश्चावे ने रिप्रेजेंट करूशब तो तो इस ती डाग्राम आए फिगर 1.1 विच रिप्रेजेंट्स दे यूनिट शेल काया है unit cell तर इस पार्ट आशा smallest पार्ट कि त्याचा रिपिटिशन मधून अखक रिस्टराइन स्ट्रक्चर डेवलोप होईल smallest पार्ट कि जाचा रिपिटिशन ने अखक रिस्टराइन स्ट्रक्चर बनते यूनिट शेल नाव धिस यूनिट शेल जो काई आहे तर त्याचा मधे एक थर्टन पैरामिटर सस्ता कि जाचा ने आपन अखका तो यूनिट शेल डिफाइन करू शकतो त्या पैरामिटर सना काय माने यू से तर पैरामिटर सना माने तर फिर्स आफॉल जाकाई आपल्याउ एज आहेत लाइन सस्तील तर अने कर अच याने यहा एजेस मदले हे जे काही एजेस आ है त्याचा मदे प्रेजेंट असले ले एंगल्स त्यन्ना डिप्रेजेंट करेचे अध अल्फा बीटा आड गैमा ने अगेन MCP साही हापन क्रेश्चन असुशकतो कि A यानी B असल तो A यानी B मतला एंगल का आशना रहे भगाँ A B C गाहिला C मिसींग असल तो A यानी B मतला एंगल चाहला आप लेकरे गैमा C छा खाली जे आहे ते same way समझा आपलेकर असल B and C B आणी C मदला एंगल B आणी C मदला एंगल तो जाला आपलेकर अल्फा A missing होता महनुन अल्फा आणी A and C असल A and C मदे missing आए B A and C मदला एंगल जाला बीटा You can observe it here तोड़ा सब जूम कर तुम्ही बगा तुम्ही B आणी C आए तो B and C मदला एंगल दिला ही थे अल्फा A आणी C आए तो टैतला एंगल दिला है बीटा A and B आणी आए तो टैतला एंगल दिला है गैमा ठीके? All right Now based on these values हे जेका ही ABC आए ता अपलेकरे आणी अल्फा बीटा गैमा आहे तर यहां values सा basis वर आपले जेका ही unit cell आहे और crystalline systems आहे दो system are classified in total 7 different crystalline system आपलेकरे किती crystalline system आहे तर 7 crystalline system आहे Again MCQ साथी important question आहे Crystalline system आपलेकरे किती अस्तार? साथ अस्तार लक्षत का शड़े में चत बगा ए थोर आहे Avenger बगी इतला असे तर Avenger में तो Thor असे तो त्याला तुम्ही बगाईला गिया लाए तर C Thor बगा थोर ला तो काई है तो MT है Rika में Thor Rika में पढ़ लेला है सो C Thor MT नाव काई तले C Thor MT C stands for cubic T T जो आहे अता बगाई ही डाडेक लीड बस ने वेक्षा में तुम्हाला डाडेक इतले दाखो तो टाइम वेस्ट करत नहें तर सिक्वेंस इतला वेगा है में इतले लेला सिक्वेंस वेगा है Cubic हा उता C Tetragonal हा उता T देन इते खाली दिसेल अपलेला Hexagonal तो अपलेगड़े H त्यान अंतर We have orthorhombic त्याचा साथी O त्यान तर R साथी आहे rhombohedral आसा जाला हा सिथार और मोनोक्लिनिक साथी M आहे और ट्राइक्लिनिक साथी बड़त किया है या समी दिदा तुम्हाला सिथार MT अशा आपलेगड़े टोटल 7 different crystalline system आहे कशा चा बेसिस वर आलेथ त्या आलेथ on the basis of edge length and angle यू दोंट हाव तो रिमेंबर dimensions for CET exam बड़ इप्यार प्रेपरिर इट और जाई नकित्स है चे डाइमेंशन इंपोर्टेंट आहे आता सिंस मी स्टेड़ बोर चा बेसिस वर हाँ वन शॉट वीडियो बना होतो है सो मी इथे डाइमेंशन मदे टाइम वेस्ट नहीं करनार वी विल प्रोसीड फर्दर यूजर्स टाइब टी रिमेंबर सेवन क्रिस्टलाइन सिस्टिंफ आहे देन अपन जी यूनिट सेल डिसकस के लाए यूनिट सेल का होता था स्मॉलेस पार्ट की जाचा रिपिटिशन ने अख्ख क्रिस्टल बनते है ह्यूंका था यूनिट सेल आहे द्या सिल अपन पहला ता थोन मेजर क्राटिगरी मीन्स क्लासिवाई करतों बगाता हुआ दो सेल आगरे उनिट्स जेल एस ञ्लेजित क्लासिफेर इं केकवेश नेजर क्रुम्हार구요 नेजर मिलणेँ हो सिंपल प्रिमीटिव सुपल आगा है अपलेगों इन नौन प्रिमीटिव मरूदार, टीन टाइप परिम्हार ख Bacon लेगरे आणि एक अस्तो n center और n center ला आपन समतेंग मन्तो base center ठीक है अशे total čार टाइप चे उनिट सेल बनताः 1 simple face center body center आणि n center काई difference है अचा मदे ? तर difference है की particles exactly कुछे अरेंज जालेद आता एक हादा unit cell आपन घितला कि त्या unit cell मदे समझा particle त्या फक्त corners ला प्रेजेंट अस्तिल कुठे present आहे तो फक्त corners ला प्रेजेंट आहे तो जहला अपले साथी simple unit cell इथे diagram बगुश रकता बगा तुम्ही कि जह corners आहे टोटल आठ corners अस्तत तुम्ही जा रूम मदे बस लाए त्या रूम मदे अब्जर करू शकता तुम्ही वर्ती चार दिस्तिल खाली चार दिस्तिल तो आठ corners आहे त्या आठ corners लाजर पार्टिकल प्रेजेंट असेल तो जहला प्ले साथी simple unit cell फेस सेंटर मने काया शनारे तो corner लाए पार्टिकल ठीक है corner बरो भर आथा पार्टिकल प्रेजेंट असनार आहे त्याट फेस के सेंटर पे जो फेस आहे तोटल वी विल हाव तिक्स फेस त्या फेस चार सेंटर लाजर पार्टिकल असेल तो जहला बोरी सेंटर अई अने एंड सेंटर एंड सेंटर मने काया शनारा है तर पार्टिकल प्रेजेंट अट कॉनर प्लस कुन्टा ही एक पेर गहेंचे अपली कसा ची पेर तर पेर ओफ आपोसीट फेसेस प्लस कॉनर तर तो जहला प्लाए साथी एंड सेंटर अशे टोटल आप लेगरे किटी आहे तर चार टाइप आहे अता बगा साथ क्रिस्टालाइन सिस्टेम और चार यूनिट सेल अपने हैचे डिफरेंट पॉसीबल कॉम्बिनेशन के ले साथ क्रिस्टालाइन सिस्टेम और चार यूनिट सेल हैचे डिफरेंट पॉसीबल कॉम्बिनेशन के ले की इथुन बनता क्रिस्टलाइन सिस्ट्रीम कीती होत्या साथ यूनिट सेल कीती होत्या साथ यूनिट सेल कीती होत्या है चार आणि हैंचे कॉंबिनेशन के लिए कि इथुन आपलेकड़े बनना रहे 14 ब्रावाइस लाटाइस कुंटे आहेते तेपन इंपोर्टन्ट आहे यहार डायग्रम मदे आपन बहुश होकतों क्यूबिक मतलगी तहें टीन टाइप सेंटर और थोड़म्बिक चारी टाइप मदे असेल सिंपल बोरी सेंटर फेस सेंटर बेस और एंड सेंटर टेत्रागोनल मटला है यह थोडशी रोंग आग करें then रम्ज़धर्ल ट्राक्रीक्लिनिक क्यों हेख ठानावा हेख स्यंप्ता है से स्ट्रक्चर मदे MCQCID अनदर important point crystalline system साथ unit cell 4 combine करून टोटल 14 ब्यावाइस लाटाइस ओके ना आता इथून पुरे we will be discussing about crystalline system which is cubic आपनला बाकी चे system discuss नहीं करेचे तो कुंटी discuss करेचे फक्त cubic discuss करेचे आइन टाचा मदे first point आहे number of particle directly known ठेवाईचे number of particle जला आपन denote करना रहे as a z और as a n तुम्हे as a z denote करा और as a n denote करा तर जेवाब लेकरे simple cubic structure रसता तेवा simple cubic मदे 8 corner आहेत 8 corner ला पार्टीकल आहेत आणि प्रत्यक corner चोंट्रीबिशन असना रहे 1 by 8 एक आथा पार्टीकल corner ला प्रेजेंट असेल इतो किती contribute करना रहे तो contribute करना रहे 1 by 8 आणि इथून total particles अपलेगरे बनता तो 1 directly लग्षट्रेवाईचे SCC is 1 if we take BCC तो BCC मदे corner चे हे एक पार्टीकल जाला plus आता body चे center ला पार्टीकल आहे तो body चे center चे contribution कंप्लीट असना रहे तो 1 into 1 जाला हा जाला 1 आणि 1 plus 1 का जाला तर 2 तो BCC मदे we will have 2 particles and lastly FCC गेतला अपन तर corner चे एक पार्टीकल आहे plus सहाँ पार्टीकल फेस ला प्रेजेंट आहे आणि प्रत्यक फेस से contribution असना रहे है हाफ अर्धा contribution होना रहे so 6 into half that will be 3 and 3 plus 1 is 4 जाँ पाहिलत जवा वीडियो स्टार्ट के ला होता तेवास महंट ला होता कि ज़र तुम्ही पाहिलन्दा से आगोश्टी बगता है तो नक्रिस हे काही जेपना नहीं आजो वीडियो आहे हामी पाहिलन्दा शिकावने सरी बना होत नहीं है हाँ रिविजन सरी बना होता है तो ज़र हे जेपत नसेल थोड़े डीटेल वाले वीडियोस तुम्हाला बगावे लागतेल जेपत असेल तो यू कैन कंट्यून्यू ओके तो आश्या पदलेने आप लागड़े जेड आनी एन वैल्यूस आल है SCC साथी 1, BCC साथी 2 आनी FCC साथी आहे आप लागड़े 4 अल्राइट चाहत नेक्स पार्ट आपन डिस्कूस करूँ हाँ है इन टम्स आप देन्सीटी बगाता देन्सीटी का यस्ताता देन्सीटी आप लागड़े सगानना महीते देन्सीटी इस मास अपान वॉल्यूम राइट नाओ एका दा आपन यूनिट सेल गेतला इफ टेक वन यूनिट सेल ता माला मास पाई जे तो बगा मी मास कसा कारूँ शोकतो मास कान्यासरी कड करचा एक शिंपल फर्मिला है जे त्या理 का यूनि oh you love you the statue कि जे नाओ शैले प्रेजें प्रेजाले असले पार्टिकसल का हे टısı त्याला काई करीच त्याला मल्टिप्लाइ करीच अट ट्या पार्टिकल चा मास ने, सिंगल पार्टिकल चा मास, एका पार्टिकल चा मास multiply by नंबर o Гण, हे जालो मास आफ यूनिट चेल ठीकहै आता, मास ओफ शिंगल पार्टिकल कसम li तडर बगा 1 mole घतला कि तैचा मास असता अपलेगदगि रेकपिटल M, Molar Mass आइन त्याचा मधे प्रेजेंट अस्ले पर्टिकल अस्तत एन्य मां एका पॉर्टिकल चा मास काये बननार तो मांस आप लेगा सेल काये आप लेगड़े तो मांस ऑफ इनित इन्सेल बनना रहे एन N into capital M upon N A आता volume काया है तो unit cell आ है cubic unit cell आ है नाउ तो cube साथ ही आप लेगड़े volume अस तो तेची side कहेचे अंटा side सा काये करेचा cube करूंटा कहेचा माता इटे side ला side जिया है ते side ला आपने represent करिया as a A तर माग cube सा volume काये बननार A cube अनिमा density सा formula काये बननारे density will be N into capital M upon A cube into N A हाद आदा formula for density of a unit cell और crystalline substance काये तो D stands for density density चाहे बज़े इथे तरह निली रहे rho that is same into N, N काया सनारे तो number of particles in unit cell अल्रेडी वर्ती बगित लाए SCC मदे किती आहे 33 मदे आहे 1 BCC मदे 2 FCC मदे 4 capital M capital M आहे molar mass N A आहे अवागेटरो नंबर अवागेटरो नंबर काया सतो तो 6.022 into 10 raise to 23 ओके आनि A असनारे अपने सारी side आता इथेज मी आज़ूने formula add करूंटे होतो अवागेटरो नंतर आपने लागे यूज होतो instead of molar mass molar mass चाहे वाजी मी कहे गेतो general mass चाहे वाजी small m कहीं तरी given mass असेल तर मैं कहाई कराईज हो तर N A चाहे वाजी गेउंटा कहेजा capital N आता बढ़ेल जाने वाटेल सारा आणिला कुटून तुमी तर बढ़ा mole concept hopefully असेल महाईती है नसेल महाईती तर बढ़ा इथे वर्ती एक I section एलती थे तुमाला तो mole concept सा वीडियो दिसुनी तर mole concept ने उसार mole will be given mass upon molar mass और given particle upon N A आपागेटरो नंबर अपाटिकल आता है हन्ना वक्ते interchange कहाएचा हाइकरे गेहुन गेलो आणि हाइकरे गेहुन गेलो तो you can see capital M upon N A equal to small m upon N हे दोनी फॉर्मिला important आहे ओके हाच और बेस्ट क्वेस्टन बनुश्यक्तो आज ऐसेड इथे मी त्राइ करतेगी में थेरी कवर करून गेतो है एक नवीन वीडियो मादे आपन मेंली डिसकस करूँ about questions MCQs तासा तुमी इथे question एक reference साथी बगूश आकता problem 1.1 तैचा मादे अक्खत एननी detailed explanation दिले I won't spend time here we will proceed with next part questions साथी नवीन वीडियो आपन डिसकस करूँ alright बगार्दा next point आप लेकरे packing of particles in crystal lattice एकदम short मने डिसकस करना रहे पटापट packing of particles कायास था packing of particles तर जी कही regular arrangement आप लेकरे substance जी कही regular arrangement आप लेकरे तर ती exactly कशा वे ने arrange आले लिए आहे ते इंडिकेट करता आप लेला packing आता हे जी कही packing असेल ते step by step आप आप प्रोसीड करूँ शोकतो one dimension one dimension गेतला बंजे काया ता particle हे line मदे प्रेजेंट आए you can see here figure 1.3 मदे एका line मदे प्रेजेंट आए ता ते जाला one dimensional arrangement one dimension मदे line two dimension two dimension मदे plane जसा तुम्ही इथे बगू शकता हे दोन टाइप चे dimension दिलेत काई difference आहे त्या दोन टाइप चे dimension मदे तर इथे तुम्ही बगू शकता इथे जे particles आहेत हे same type मदे अरेंज जालेत इथे पर आण इथे पर same type मदे अरेंज जालेले आहेत बट second case मदे हाव अला रो आणि हाव अला रो हे दोन टाइप डिफ्रेंट आहेत तर इथे रो same आहेत मदे हाव सेम रो असले मदे हाला मुंट आपन की जाली अपली AA type चे arrangement ओके यह arrangement लगाया मनाईज है तर इस विल भी तर्म AA type आणि ही arrangement आहे अपली AB type AA आणि AB AA का कान सेम आहे AB का कान डिफ्रेंट आहे आता हैला आपन अज़नेक टर्म यूज करतो ही जया है first one त्याला मनाईचे आपन square close packing का square close packing बनतो है तो इथे diagram मदे तुम्हीं बगूश रगता स्क्वेर बनतो है तो त्यामए square close packing स्टेम वे इथे एक hexagon बनतो है ओन हैला मनाईचे hexagonal close packing ही आशे 2D मदे दोन टाइप बनतात आपले करे 1 अस्तो square close packing आणि 1 अस्तो hexagonal close packing आता हैला आपन 3D मदे 3D मदे घहून गेलो 3D मदे घहून गेलो 3D मदे लाइन ओता तर 1D मदे line ओता 2D मदे plain ओता तर 3D मदे आता आपने असी arrangement गेलो ही काये जली अपले सरी ही जली अपली 3D arrangement तर 3D arrangement मदे आपन काय करूँ शकतो हूं तरह यह जे AA type आप है त्यादा ट्याक्सल्द रिपीटिशन केला तर इथुन आपले एक बनत AA type AA type AA type आणि इथुन आपले करे arrangement एते Simple Cubic Arrangement और जी काये Simple Arrangement आज तरह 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 बेसिकली AA type arrangement, you can see here in figure 1.4 सगे same layer कुंट्याही dimension मदे जा 1 एकरे जा कुठेही जा, same type चे पार्टिकल same dimension मदे दिशताय तो जाला अपले सेटी Simple Cubic Unit Cell आणि ही जाली आपली AA AA type arrangement ओके स्क्वेर क्लोस पैकिंग क्यासर रिपीटिशन केला सेकेंड टाइब जो आहे आजो सेकेंड टाइब आहे हाँ आपला एक लेयर जाला 2DMgrade आदा इहां 2DM अपला layer प्रेसेंटस लेल आणि आखली जो यहल टो layer 3 तो लेयर 2 आता सागए नी बगीत लाएं आता सम्झाँ लेयर 1 आणी लेयर 3 एक्वज अस्तिल बंटे आपले पेड़े आर्रेंश्मेंट लेट इस एबी एबी टाइप अर्रेंश्मेंट बट लेड़ वन और फ्री आर डिफ्रेंट लेड़ बन अनि लेड़ थी का है डिफ्रेंट आहे तो तेज आला अप्ले सेड़ी एबी सी एबी सी टाइप अर्रेंश्मेंट एक आहे एबी एबी टाइप आखो लेला है, ही केस बगुशकता तो हावाला है अपला लेयर 2, this is your layer number 2, okay, थोड़स छोटी साइज मने लेजी तो, आखो बगा, तो लेयर 1 आहे, आट बगा, थोड़स लेयर 3 आहे, में सहकत रोद के सिरु ढोड़स या जाए लेयर 1, IS our त्रेंगल बागा कस है और यहां जो लेयर 3 आए हाँ जो ट्रेंगल आए तो गस है एग्जक्री उल्टेट करेक्ट सो लेयर वन आणि ठीकाई जली आता डिफ्रेंट जाले तो मही जली अपले सदी ABC ABC टाइप अरेंजमेंट आता हाज जाका यह अरेंजमेंट आ है यहला तापन शॉट मदे आपन मनुष ओकतो HCP एक है HCP अरेंजमेंट आनी एक है CCP अरेंजमेंट अचली जन्रली HCP as a whole एक अरेंजमेंट मनता हूपन hexagonal close packing कुछू नाल लग ते तते इत्तु नाल यह जलील होता आपन हाँ ता हीग्जागोनल अर्येंश्मेंट तहां यहां अर्येंश्मेंट मधूनाच अप लगड़े का आला ACP आला आणि टाा ACP मधे बगाई लक्षात घ्या ताा ACP मधे जी ABC ABC टाइप अर्येंश्मेंट आ यहां टैला श मनाई चाई cubic close packing और यह a cubic close packing मधून जो unit cell वन्तो टैला मनतो आपन FCC unit cell Face Center cubic arrangement CCP मांज़त काया अपलेकरे FCCC आहे आणि CCP is a type of HCP HCP चे दोन आहे अबी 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 आणि ABC ABC त्या पाई की ABC ABC काया अपले साथी तर CCP arrangement ओके अधा हीजी काई hexagonal close packing आहे त्या hexagonal close packing मधे अपलेकरे certain voids develop होता नाउ वाट आधिस voids voids काया है तो voids आर बेसिकली empty spaces बगा तुम्हें एक box घेतला आत्या box मने लारूर जर भरता है त्या लारू भरत अस्ता ना तो अख्छा अख्छा box fill up होत नहीं तो इथे certain empty gaps शिल लग राता ता आणि हे जे काई gaps अस्ता त्या अन्नास काय मनाई से voids मनाई चे तरहे voids आप लेकड़े इथे दोन टाइप चाहे प्लस एक टाइप तामी आड करूंठे होतों जहीं सिंपल क्यूबिक अरेंजमेंट आहे ही वाली तो यहां अरेंजमेंट मधे आप लेकड़े एक बंतो क्यूबिक वाइड ओके आणि तो पर यूनिट सेल एक यूनिट सेल आपन घेतला कि त्या एका यूनिट सेल मधे एक वाइड मीन आड़ा है ठीक है तेच एच सीपी अरेंजमेंट मधे और सीपी अरेंजमेंट मधे बगा काय आसता तर इथे आप लेकड़े दोन टाइप चे वाइड डून टाइप चे वाइड बनता तर एक ऐक लेहर चा ट्रैंगल जहेतलाकन एक ट्रैंगल आहे अपलेकरे अंनि है ट्रैंगुलर वाइड चा मधे और यह एक लेयर है थीक है त्या लेयर चावड़िषा वर्ती सम्दा एक पार्रीकल एड केला ट्रैंगल चाविः सा कि for HCP और CCP arrangement जहुरे particles अस्तिल समझा मी particles गेतले N if we have N particles तैकेस मदे जे टेत्राहेडरल वोईड साहे ते असना रहे ताप लगड़े 2N जहुरे particle तैचा double void second void एक ट्रैंगल आहे ट्रैंग्यूलर वोईड आहे पिंक वाला ट्रैंगल आहे तर एक ट्रैंग्यूलर वोईड वर्ती दूसरा ट्रैंग्यूलर वोईड जर आढ़ के ला तर त्याला महना इचा OCTAHEDRAL VOID आणि OCTAHEDRAL VOID किती आसना रहे तर N particle अस्तिल तर भी विल हाव N OCTAHEDRAL VOID इस वेरी important point you have to remember MCQSID particle N आढ़ TETRAHEDRAL VOID double आढ़ OCTAHEDRAL VOID Same आढ़ आणि Total VOID Total VOID किती आसना रहे तर 3N जाओरे particle तेचा 3Times अपलेकरे VOID बनना रहे तर ना इस इस clear तर आणि भी एक पीडर next term जिस Coordination Number तर काया है Coordination Number Coordination Number is basically टाइरेक्सेन्स ंश्माइन के सभाग केंडी सिनके इसंदा तर आरहेंशन मदे कोडिएशन नंबर नमजा सियाже नाव पोल आप लेके सिम्पलकुबिक अर्रहेंचमेंड तर जीवा? SCC arrangement असेल, if we take SCC arrangement, तर इथे आपला जो कुंटा ही पार्टिकल घेतला, तर तयाला टोटल सहा पार्टिकल्स कनेक्ट करता, तर आमें कॉर्डिनेशन नंबर कीदी बन्दो 6, MC की साधी डायरेक्ली लक्षा थेवाई जा, SCC असेल तर वो कॉर्डिनेशन नंबर बनला 6, ओके, BCC असेल, तरी लक्षा थेवाल, तर BCC साधी कॉर्डिनेशन नंबर असनार आहे, 8, SCC अहे, SCC साधी आहे, 6, BCC साधी आहे, 8, तर सच FCC arrangement असेल, तर तया FCC लाज काई मन्ट है, CCP, और HCP, हीजर arrangement असेल, तर यहां केस मदे कॉर्डिनेशन नंबर असनार आहे, 12, 6, 8 आनी 12, ड ना, नौ, नेक्स पॉांट आहे, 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 PACKING EFFICIENCY, PACKING EFFICIENCY, as it is, वाल्यू दाली लक्षा थे वाया चाथ तुमाला, SCC, BCC, FCC, FCC, SCC, मतला कि ती असे 52%, BCC असे तो 68%, FCC, FCC असे नाहे, 74, तर रहे, FCC मन्झे, HCP, और CCP, हीजर आहे, आहे, PACKING EFFICIENCY, काय आहे, PACK efficiency that is basically the part which is occupied तुम्चा एक थर्टन रिजन दी ले तर त्या रिजन पाई की जो occupied part असेल सम्ला हा याउडा part में occupied केला राइट तर हा ताला occupied केले ला पार्ट ओके अनि हा काई जाला unoccupied part correct so total part पाई की किती part occupied केला है तकला काई मानारे राहा चा याला मानारे चा पैकिंङ efficiency तसी और पैकिंड प्राक्षन पन कारा युक तो पैकिंड इपिसियंसी परसेंटज से प्यकिंड फ्रैक्ष्न हे फ्रैक्षन तो तो की झीसाट अरे시면 राइस toward 0.52 इतह è to तो 0.68 इथा तो 0.74 ओओ फाइण का सा कर आता सिंपल फॉर्मिला आ है पाकिंग एफिशेंसी चा ही वॉल्यूम ऐक्कीपाइड लेंस सेल बगाँ वाल्यूम उक्टिकल्स का यहां तो कोण पार्टिकल घतला अपन कोनेटा ही एक पार्टिकल घतला जापन दिनोट करतो है अज पीर्स रैट स्पीर्स हाल साथ तैसे वोल्यूम बनना रहे तो ते बनना आहे 4 by 3 pi r cube ओके आता किती पार्टिकल्स आहे ट्याने मल्टिप्लाई केल तो नम्बर अस्तो एंड कि बाचाला माने ज़ेड सो एंटु 4 by 3 pi r क्योब केल कि है जाला volume occupied by particles अनि हाला डिवाइड कशाने कराएचे तो टोटल अनि हाला मल्टिप्लाई कराएचे इन्टु 100 n नम्बर अब पार्टिकल्स 4 by 3 pi r cube एका पार्टिकल्स आ वोल्यूम डिवाइड बाई एक्यूब टोटल वॉल्यूम इन्टु काई करेचे 100 करूंटा करेचे कि मियाला अपलेला अंसर ओके अधा हे करता ना अपलेला इत्थे काई महित पाएचे तब वी निडिक्टु नो रिलेशन बिट्विन a अन आर अपलेला काई महित पाएचे तर a आनी आर मदले तर TGA असना रहे धाट एज विल कोंट्रीबिट टू रेडियस ही एक रेडियस हाहे अनी दूस्री रेस आहे तो इथे डिलेशन काई बनना रहे अपले अपले रिलेशन बननारे a is equal to 2R अता हे रिलेशन ही इथे सबस्ट्टु टेल या फॉन्मिला मदे हे रिलेशन 52% same way if we talk for BCC Body Center Cubic Unite Cell Body Center Cubic Unite Cell एक जो Body Diagonal आहे along any Body Diagonal कुन्ता ही Body Diagonal चा आलोंग जो Body Diagonal आहे तैची value आसते आपले आखड़े root 3a ठीके side into root 3 हास तो Body Diagonal तो Body Diagonal चा आलोंग 1st, 2nd, 3rd और 4th 1st, 2nd, 3rd, 4th चार एक आसता है so root 3a 4 आप बंदम जातो आणि ही value आपना आता है सब्स्ट्यूट के लिए एक्वेशन मेले ती value सब्स्ट्यूट के लिए 68% परसेंट सेम वे बगातुमी डेडिवेशन तुमचा समोर आहे सिंपल लोजिक आहे मीःचन के लिए था है ती थे फक्त वैल्यूस टाक आज़े आंसर का राएचे तासच FCC साथी CCP और HCP साथी जर करते है तो कुंटाई एक face गया और तो जो face diagonal असे that face diagonal is root 2a कुठो नांटो आपन है तो तो आंटो from Pythagoras theorem Pythagoras theorem तो मला जाले लाया है right angle triangle साथी जो अपला हाजो section असतो तो तो स्क्वेर तो स्क्वेर कराईचा ताहा स्क्वेर इस 5 का स्क्वेर का सम a स्क्वेर प्लस b स्क्वेर इक्वाल तो c स्क्वेर तामा त्यानूसार root 2a जो आए तैचा मदे भगा 1, 2, 3 आणी 4 अगें 4 एडिया सेता है तो इथे relation आसनारा है root 2a इक्वाल तो 4r तो तुम्हारा सिंप्ली है तुम्हारा स्क्वेर इंपॉर्डन सेक्शन आहे ही थे रिलेशन्स लग्षा ठेवाए चे एस सी सी बी सी सी एप सी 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 जाड़ी आणी तिथुन डाइरेक्ली वॉल्यूम यहां टर्म्स मदे लग्षा ठेवाए चे 52% 68% आणी 74% इफ रिक वाइर तुम्ही कैलकुलेट करूँ शब्ता ओके चला नेक्स पार्त करापन शिप्ठ हो लेक्षा काया है तब हें आता यहां आप्रमादा वर्तिस सांगतला होता है ठीक है हावाला तो सेक्शन है अम्मादा दस्टीवावाइकड फाइंड केलो a3 into n अता हे n थाटिज आपन रियर एंज केल तहां n काय बनना रहे अपले गड़े small n number of particle in single unit cell into m given mass upon a3 which is volume into density correct तहाज formula फक्त इथे दिलेल आहे तेननी थोरेश चे alphabets different बापर ले बाकी सगा सेम आहे ओल्राइट चला वेल प्रोसेड बिफोर यू प्रोसेड अगेन वहरी इंपोर्टान फॉर्मिला question हा इथुन न किस बनुशक्तो और यहाँ वर्षी ताजो CVT आहे 2023 तो यहाँ वर्षी इथुन बनने चे चांसे आहे यहाँ अजम्शन आहे ओंटा बेश्टीज वर तर इफ यू अब्ज़र 21 और 22 के questions तर तिथे एक density चा क्वेश्चन होता पहला section मारे देन ए आनी R चा relation वर बेस्ट क्वेश्चन होता तर तसाथ यहाँ अग्जिमम सेक्शन हा इथुन असुशक्तो पुरे थेरी चा पार्ट 1.8 विच अबॉट क्रिस्टली दिफेक्स नाउ डिफेक्स काया अस्ता तर भागाँ डिफेक्स आर बेसिकली द इर्रेगुलारिटीज हे काया है तर इर्रेगुलारिटीज और डिसॉर्डर इन स्ताकिंग अफ अटम्स जिकाही रेगुलार अर्रेंश्मेंट आहे अपली क्रिस्टलाइन सॉलिड्स मदे जिकाही रेगुलार अर्रेंश्मेंट आहे तर त्या रेगुलार अर्रेंश्मेंट मदे जर कुन्टा इर्रेगुलारिटीज आल्या त्याला काय महना है त्याला म point defect then अस्तो line sequence of point missing हसेल तो त्याला मन्तो line आणि plane defect की certain deformity आली आपली along two dimension तो जाला plane हाँ जो आहे हाँ zero dimensional आहे आहे one dimensional आणि हाँ आहे two dimensional okay MCQCID तेवर लक्षा ठेवाई जाए then इथुन आपन कोईटे defect डिसकस करतो है तो वी आर गोईंग तो discuss only point defects okay point defect point pin type चास्तत एक अस्तत stoichiometric ठीक है देन अस्तत impurity आणि देन अस्तत non stoichiometric now stoichiometric defect का अस्तत बदा तो stoichiometric defect मधे जो compounds of formula हे तो compounds of formula same रहतो त्याच्छा मधे काई change यतना ही stoichiometric of compound remains same okay so initially before defects the formula axby दिला after defect पन तो formula same रहतो है तो जाला अपले साथी stoichiometric defect now this stoichiometric defect are classified in four categories कौन-कौन ते आहे तो vacancy self-interestation short key आणि फ्रेंकेल vacancy defect काया है तर जेवा है crystallization होता मंजे liquid जो आहे liquid part molten state मदला part हाँ solid मदे convert होता okay molten state काया होता solid मदे convert हो तस्ता नहां एक certain particles त्याचा जागे वरूं त्याचा crystal lattice वरूं का अस्ताथ missing अस्ताथ जस अगी इथे बगुश ओक्तों आपन त्या आपन एस्ट्रक्चर आहे आणि इथला वाला particle इथला वाला particle missing आहे तो तोज हाला अपले साथी vacancy defect ओके हाजो vacancy defect आहे तो जनरली आपन molecular solids की वा कोवाइलन solids चाटमस मदे सांगुश ओक्तों ठीके एकदम सिंपल आहे आथा हाजो काई vacancy defect आहे त्यामुए हाल एक important point लग्शक्ते वाईचा कि इथून density जी आहे सब्स्टेंस ची डेंसीटी काया हुन जाते तर decrease होन जाते ओके नेक्स्ट आहे self interstitial defect self interstitial मंज़े काये तो बगा interstitial site जाहे ओवर ओल जी काही arrangement आहे त्या arrangement मदला वाइड वाला section empty part ओके त्यालस मंट आपन interstitial site तर पार्टिकल समझा त्या interstitial site मंज़े जाउन बसला you can see here कि हावाला जो पार्ट आहे interstitial sites साहे तो तिथे पार्टिकल जाउन बसला हे तो जाला अपले साथी self interstitial defect ओके आथा हाँ जो self interstitial defect आहे तो दोन वे ने वर्क करूँ शक्तों कसा कि normal regular arrangement आहे और ही regular arrangement अस्ताना पार्टिकल एक्स्ट्रा तिथे काई जाला है एड जाला है तो इथुन density काया होना रे तर increase नाई sorry density increase नाई होना रे तर density is going to remain same जर expansion जाले तर और else density increase हो शक्ते कदी हो शक्ते जेवा volume सेम आहे और volume सेम आस्ताना mass काय होते increase होते जे कदी दिसेल जेवा ही अस्ती regular arrangement आहे और regular arrangement चा मधे तो particle काय केला है अपन आड केला है अपन आड नहीं केला है तो basically crystallization होताना आड जाला है एक second way अस्तो second way मधे काय होते कि particle त्याची interstacial site आहे ती सोरून तो काय करतो तो त्या लाइक्टाइस साइट मधे लाउन बसतो you can see here त्याची interstacial त्याची लाइक्टाइस पोजिशन होती ती सोरून तो काय केला त्याने interstacial site occupy केली तो हापन इंटर्स्टेशल डिफेक्ट जाला फक्ता था है तो इथे density सेम रहती है बगाता डिफ्रेंस क्लियर सम्दून जा कि वैकंसी डिफेक्ट जेवा है वैकंसी डिफेक्ट मधे density काय होती है इंटर्स्टेशल डिफेक्ट मधे जड़ एक्स्ट्रापार्टिकल आड केय है एक्स्ट्रापार्टिकल डिफेक्ल डिफेक्ट फकलाएक्स ऐसल्डे सिट् टो सक्या शेन देन्सिटी इंप्रीज होती है फ्रक्रीमि पोजिशन पोजिशन औहेriend त्या वाइड चा जागे मदे मज़े इथे रिका में जागा होती ना त्या रिका में जागे मदे तो जाउन बसला असे तो इथे density काई होनारे सेम रहाना रहे इंपोर्टन्ट आहे इन टम्स अप अगें MCQ वैकंसी मदे density decrease होती है सेल्फ इंटरस्टेशल मदे एक्स्ट्रा पार्टिकल जर त्या रिका में जागे मदे आड़ जाला है तो तीथे density increase होती है आणी टैची स्वाताची जागा सोडून तो दूसरा जागे वर जाऊन बसला तर density सेम रहाती है इंटरस्टेशल डिफेक्ट और वैकंसी डिफेक्ट जर्णरली कुठे बखता है तर वे विल अब्सर इन टम्स अफ यह प्यूर मेटलिक शॉलिड जासता तैचा मदे कि वहा कोवालें सॉलिड मदे कि वहां मॉलिकलर सॉलिड मदे नाओ को अपलागी का्या करें अयोनीक शॉलिड मदे काया हुथा है तो दो टाइप डिफेक्ट जिसता इक शौटकी डिफेक्ट नइथर प्रेंकल डिफेक्ट है शौटकी मदे बखता है तो शौटकी मदे एक कैयोग चाय अने principle क्या है तैन सी जागी सोरण निह cluster निगुन जाता है, तो क्या निगुन जाता है, तो क्या निगुन जाता है, क्या निगुन जाता है, तो क्या निगुन जाता है, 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 क्या निगुन जाता ह बगा ऐच्छा इफेक्ट बगने चारी आपने कंडीशन डिसकस करूँ तो कंडीशन का असना रहे तो इथे हाई डिग्री ओफ आयोनिक क्यारेक्टर असना रहे अपले गड़े कैटायन वर्चा पॉजिटिव आनायन वर्चा नीगेटिव प्यूवर पॉजिटिव युछ वाइसल वर्चा नायन ला चनेक्टेड खूप जासत असना रहे अटाइं आणि आणी आणी आणया जो वर्चा इंटेशव आहे तो अलमोस्ट इक्वल तो वनसे न क्या खांटी आए तो डिग्री ने ची तो टाकेस मारा आपनाला काय दिसना रहे शौंट की डिफ डिक्रीज होन जाते और बाकी इलेक्रिकल निउट्रालीटी मंजे चार्ज जो आए तो सेम रहा तो टैचा मदे काई चेंज यत नहीं है एक्जामपल्स मेरे बगा फ्रेंकल डिफक्त मरे बाका तर कटायन जो आए चोटा कटायन आए यह तर भी पहले में कंडिशन सांतों तो इथे बाका साइज मतला जो डिफ्रेंस आए तो खुब जासते इस तो और के टायन बाई आर एना है ना like का अगे यह जोटा है आनी आणा मोठा है वह हरा काई अर्ड कशोण नमबर यह ज़्टा है तो तमिसे ज गाएँ ज़ागे थे तो तीचिए ज़नतो ला कहां भुटतो तो अमाधलियंतरस्टेश्शल साइट ला कहांगा श्तो जी जागा सोल्दी एक वाकेंसी डेवलप जाली जीथे जाउन बसलाई तर इंटरस्टेशल डिफेक्ट आला तर वाकेंसी इंटरस्टेशल चाहे असता पॉंबिनेशन है हाँ जाला आपले साथी फ्रेंकेल डिफेक्ट आल्राइट आता हैसा रिजल्ट कायास तो बगा तर सिंस नंबर ऑफ आयन्स सेम रहात है तर त्यामवेट डेंसीडी बिनसीडी काई चेंज होत नहीं डेंसीडी तशिस रहाना रहा है इलेक्रिकल न्यूट्रालिटी जी आहे एलेक्टिकल न्यूट्रालिटी परेंट सेम रहती ईक्जाम्पल इम्पर्टेन्ट आहे जेडेनेस, AGG-CL, AG-BR आनी CAF2 जह हमाहे एक इंपर्टेंट एक्जाम्पल AGBR का AGBR important आहे कान दोधनिक रे दिसल इथे पन AGBR है इथे पन AGBR है ओके सो शॉट्की मते काया सांगीतला NACL AGBR आने KCL आणी इथे आहे ताप लेकरे ZNS AGCL AGBR AGI आने CAF2 these are our examples नेक्स्स भोगो आपन इंपुरिटीरीडिफेक्ट इंपूरेटी डिफेक्ट मदे काया अस्त तर एक सर्टन पार्ट जो आए तर एक्स्ट्रा एड़ जाले लाए अनि हाँ कुन्टा एड़ जाले तर जो केमिकल फॉर्मिला मदे प्रेजेंट नाही है असा वाला पार नाइटन इमिकल फॉर्मिला जस आ गी इथे एक्स्टर्न बगा पार चा क्रिस्टल हे इफी सोल्न बड़ ग्या चाह शोलीड मदे छिंग align क्ली Martha गोपहर चरह च्यूम्षल कज़ेंनो यह स्वचेसिशनल एंपूरेटी लाइा इस सप्स्रेशनल इंपिूरेटी है अब आता ह इन हे कर इंपूरेटी आ कि ने पोझीशनल नाय भॉंट है रिपलेस करूँ टाकी जिंक ने कहा है के लिए रिपलेस के लिए तो जहाल आपले साड़ी सब्स्टिश्नल इंपूरिटी डिफेक्ट एसे एक्जामपल we can take any alloys क्योंटा ही अलोई घहतला तो जहाल आपले साड़ी सब्स्टिश्नल इंपूरिटी सेम गर्ण जाला मंतो आपन अनधरी इंटरस्टेशली इंपूरिटी डीफेक्ट मदें कायोध बखा। तर्ड्रस्टेशली इंपूरिटी डीफेक्त मदे हैं एक्स्टर्नल अ copper यहाँ अर्ड जाला है यो गृण तैहाँ इंकात्यों साईट ला है 210 या रा इंतरस्टेशल साइट ला एक्स्तेनली अइटमा एड़ जाला है जरसेगी त्या है आयान आहे त्याक्चा मारे कालओ कार्मन आ्प act तरह बलापना साथी इंत्रस्टेशलण इंपץरीटी quinho डिफेटर एक्जामपल आाहे स्टिल जाचा मघ आइरन जो है त्याच्चा मधे काई जाले तो carbon add के लेला है जाने त्याची strength काई करते है आपण increase करते है तरस लगुने करते है वैकनसी जी काई बनते है थू alleovalent impurities alleovalent impurities मनजे काई कि आपले आयोनिक solid आ है संजा आपलेकए आयोनिक solid बनले प्लस पॉजिटिव चार्च आने निगेटिव चार्च आथा इथे पॉजिटिव काटाईशा इसे आपन काई केला पॉजिटिव काटाई चाई थे टू-प्लस वाला add केला और काय होता है, एक 2-plus-ion काय करे ल, 2-plus-la replace करे ल, एक 2-plus काय काय काया रहे, ता 2-plus-la replace काया रहे, और यह ताम वह इथे काया बनते है, ता एक vacancy बनते है, हास उदा एक defect आए, ओल राइट, next one, non-steroichiometric defect, last type, non-steroichiometric defect में दे काया एं ता बागा, इथे आता जो chemical formula जो आ है, that chemical formula is going to change, chemical formula काय होतो है, change होन जातो है, तो जहानला अपला साथी non stoichiometric defect, तो non stoichiometric defect मद है, पर अपलेकरे दोन major type बनता, एक अस्तो metal deficiency आणि एक अस्तो metal excess, metal deficiency आणि metal excess, metal deficiency नावत जा है, कि जो formula है, formula समझा दिला मी mx type चा, ठीक है, तर mx type चा indicate कायेगा, तो 1 to 1 ratio असला पाएजे, बड़ तो convert जाला, let's say, m 0.9x मादे, जो रेशो काये जाला, 0.9 is to 1, तो जो expected होता, तैचा comparison में रेशो काये जाला रेशो, चेंज होन गेला, रेशो काये जाला, चेंज होन गेला, आणि तो काये जाला, कमी जाला, कमी जाला तो जाला metal deficiency, तासाथ दूसरा आशना रे metal excess, कि m, let's say, 1.1x गेतला, तो रेशो काये जाला, 1.1 is to 1, मुझे काये जाला, जो expected होता, तैचा बेशा हाँ वैल्यू काये जाला, इंक्रीस जाला, आथा हाँ, हैला मी असा ही लिग शोकतो, m, x 0.9, मुझे, जाला, जासता चाहे, indirectly, म है दूसरा पाराट है तो कमी जाला, तो मेटल जासता हाला सा महनुष चोकतों, आपन, आता बहगा, है चाह मनेजहめकर्यमेकर्शियंसी मने, मेंकर्यमेकर्शियंसी मनेयेगविच्ट का सम गए तो और्ट, तो यह तो बिकास ओव this 2 मदे पनसतो आणि 3 मदे पनसतो निकेल जौआ है तो 2 मदे पनसनाड आणि 3 मदे पनसनाड आढ़ा है तर इथे काई हुता कि समझा अपन 2 3 प्लस ऐड गे ले 2ós 2 अड के ले तर चार्ज बालंस कारने है सढ़ी तु बलंस चार्ज 1 ви 2 happening निघुन जातो जबते दुमाला दोन नाए थ्री प्लस जब आएड करतो है ते बाँ चार्ज बैलन्स करना साथी एक एनाए टू प्लस काय होतो है निघुन चाल लाए आणि त्यामों इथे काय बनते तर वैकेंसी डेवलप होते आणि ओवराल निकेल सा काउंट कम्यून जा कोई जो अपलेकड़े मल्टीपल वैलंसी जाय ते बाँ इसनाड़ा है ऐलियो वैलेंट सॉरी मनिटिपल वैलेंट अ इसाड़ा है त्याला मुह आपने अलियो वैलेंट आइंस मेतल आनि तो दाख होना रही में डिफिशिएनसी डिफेक्ट त दूसरा टाइप आ है अपल है कि first neutral atom crystal structure आहे यहां crystal structure मदे इते बगा हाए neutral atom काई जला एर जादा आता ओर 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 जिंक ओरीजिनल इस अकाउन के लगत जिंक किती आई बगाई ते इते दोन मझे टोटल जिंक आठा है प्रत्ते गाचा मदे दोन है oxygen पर आठे बट हाँ जिंक आठ जाले और काई जला ओर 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 जिंक जला अपले गड़े नौ आणी oxygen ता 8 आज रहेला तो काई जला metal excess मदे गेला metal काई जला excess मदे गेला सेम वे जासा neutral atom आड़ करू शक्तों तसाथ आपन चार्ज पन आड़ करू शक्तों आठा तुम्ही मादाल से reflexal atom जला? मदे चार्ज आड़केला चार्ज ईयान जला चार्ज ऑरकेला? तो कि ऐसमे चार्ज ये इंभैलन्स हों जानार? तो पॉजिटिव ला बालेंस कर लागा होता तो इलेक्स येता, that is another way, कि जिथून काय होता है, मेटल एक्सेस मधे येतो है ओल्राइट, मेटल काय आला इथे, एक्सेस मधे आला तसस्थ अजुन एक टाइप अस्थो कि जाचा मधे काय होता, तड़ अनायं जो आहे आएन जो आए तो वैकंसी डेवलप करतों वैकंसी डेवलप करतों मजए काये तो तैची लैटाइस पोजीशन इन निगुन चाले निगेटिव चार्ज आएं जो आए तो निगुन चाले तो तो चार्ज बालन्स करने सदी त्याचा पोजीशन और काया होतो तो इलेक्ट्रान एड हुन जातो तीथून पन काया होतो कि असा एजिम करा आधी पॉजिटिव चार्ज आनी निगेटिव चार्ज अपलेगड़े होते लेट से 10 आनी 10 आता इथला एक निगेटिव निग आपने आड करतवे त्या इLEक्ट्रान लाच अपलेला भुआ के से एफ सेंटर और कलरसेंटर ओके एफ सेंटर और कलरसेंटर भाई भी आज सेंग इंटेव अलहते dod ruHub for color compound ला ते काय करतात एक color देतात आणि त्याचे एक example NaCl जो कि generally white color चासतो but because of this electron तो काय होतो तो it converts into yellow color okay this was about defects तीन टाइप चे होते discuss के ले ले आहेत now we will discuss about electrical properties okay electrical properties मदे काया सता तर if we take any solid तर त्या solid लापन तीन मेजर category मेदे classify करू चोग तो conductors semiconductors and insulators कशाचा basis वर तर on the basis of conductivity conductivity जाची किती या है त्या basis वर we can classify them as first 10 raise to 4 to 10 raise to 7 यहा range मदे असिल तते conductors जाले ठीक है 10 raise to 4 to 10 raise to 7 SL तते जाले conductors 10 raise to minus 20 to minus 10 SL minus 20 to minus 10 SL तर insulators अनी minus 6 to 4 SL 10 raise to minus 6 to 4 SL तते जाले आपके साधी semiconductors okay अता हे जेका ही conduction आहे different different solids तर जेका ही conduction आहे that conduction is explained by band theory now what is this band theory आनी कुठु ना ले लिया है तर band theory आलिए एका concept ओरून तयाला मुन्ट आपन MOT that is molecular orbital theory तर ही थेरी काय सांगते बगा इन शौट में तुम्हाला सांगतो chemical bonding lessons दो आहे इलेमें स्टैंडर तर ही डीट्यल मदे आहे तर ही काय सांगते कि है atomic orbital convert होतात into molecular orbital आथा है molecular orbital बनतत बागा जब अउर्ख atomic orbital असतात त्या उर्खाप्ले कड़ें बनतत और molecular orbital आणी हा molecular orbital दोन पार्ट मादे डीवायड होतात एक असतात BMO तैला मुन्ट आपन bonding molecular orbital और दूसर्या असतात ABMO तैला मुन्ट आपन anti bonding molecular orbital एक आहे ब्मो आणी एक आह अहेत, ABMO ठीक है , आता BMO अ अब्यूम अ डिफ्रांस काया है तर BMO आसता अप लो एनरजी स्प्पार्णी वाले यह यह स्थे आनि ABMO ची एनरजी स्थे से जास्तस से सवा तो मैं येक सिम्पल डागराम ड्राओ करतो हूं ही एक एक आटोमिक ऑर्बेटल आए था दोन अपर कम्बाइन हों काय करना रहे तो दोन मॉलीक्छलों बनाओना रहे त्यापए कि एक असेल लो एनजी और अनी एक असेल हाई एनजी हाद आला बीрийमो और आनी हाद आला ए बियो आता जेवा यहा खुप सारे atomic orbitals आपन इथे गेटो समझा मिं इथे खुप सारे atomic orbitals गेट लया इथे पन खुप सारे atomic orbitals गेट लया तो त्याचा result कई बनतो इथे पन खुप सारे BMOS बन्ना हुप सारे ABMOs बन्ना है आता हाजओ काही sequence of orbital बनतो है बगा हाजो काई sequence of orbital बनतो है ता ही लाट आपन काय महनटो है यादा महनटो है अपन band this is term as band आणी इथुना चेते आप लगड़े band थेरी नौ band थेरी काय सांगते बगा तर हे जे काई band आहे ये band दोन टाइप चाहसता आणी एक आला महनटो आपन CB that is conduction band आणी एक आला महनटो VB that is valence band एक आहे conduction band जिथे इलेक्ट्रों चाह फ्लो होना रहे त्याला महनने चाह conduction conduction band आणी जिथे इलेक्ट्रों स्टेडी आहे तो तो जाला आपले कड़े valence band ओके हाजो BMO वाला सेक्शन असतो त्याला VB कराईचा आणी हा कराईचा आपड़ा कड़े conduction band आता हे जे conduction band आणी valence band आहे हाचा मदला जो gap असेल conduction band आणी valence band हाचा मदला जो gap आहे त्याला मनाईचा band gap आणी धिस band gap का value की डिसाइड करते कि exactly आपला जो काही गीवन सब्स्टेंस आहे विलिट आक्ट आज अ कंड़क्टर सेमी कंड़क्टर और इंसुलेटर कसक आए तर संब्ला है कि मैं या बंड गयाप मदे और लाप हो तरसेल जनरली ओर्लाप आप्ने दिस्तों इन केसों अप मेटल्स तह तो वनुन जाता ता आपले conductors ओके जर बैंड गयाप मेदे ओर लैप असेल तो जाला मने बैंडिम नसेला तो जाला conductor bandgap जो खुब जासतर सेल लार्ज bandgap जो तो ते बनता इंसुलेटर आणि moderate moderate to low bandgap जो तो ते बनता अपलेगे सेमी conductors आता है वी same in terms of diagram दाखो तो तुम्हाला बगाई ते metallic conductors साथ ही you can see here हाँ है अपला valence band आणि हाँ conduction band तो इथे bandgap काईस नहीं है जीरो bandgap आए इथे और lap जाल है balance band मदे और conduction band मदे और lap जाल है तो हे काई जाले हे जाले conductors ओके insulator मदे थोड़ा से जूम करूं insulator मदे हाँ आपला conduction band आणि हाए balance band आणि हाए तो आटला bandgap जो की खुब मोठा gap आए त्याला पन आपन forbidden zone मनतो हाँ आपन MC की साथी टम इंपोड़न्ट आए तो इथा गाप खुब मोठा है ना तो त्या गाप खुब मोठा आस लिया मुए इलेक्ट्रान इथोन इथे जाउस नहीं शकर आणि मुरून तो काई बनतो तो बनतो इंसिलेटर विच वोंट अलाव फ्लो ओफ इलेक्ट्रान वेराथ आता तेज बगितला पन सेमी कंडक्टर्स मदे ता सेमी कंडक्टर्स मदे हाँ जो band gap आए हाँ खुब छोटा सास्तो सिन्स तो gap खुब छोटा है तो इथे इलेक्ट्रान काई करू शकता है थोड़ी फार एनर्जी एब्सर्ब करून जम करू शकता थे थे तर जम करना रहे आता अशे सब्स्टन्स की जिथे energy gap खुब कमी आए तेनना काय महंतो आपर तेनना महानाई जे सेमी कंडक्टर्स अल इंट्रिंसिक सेमिकंडुक्टर्स इंट्रिंसिक काया है तो जे प्यूर फॉर्म में अस्तिल तैन्चा प्यूर फॉर्म में अस्तिल तैन्दा मन्त आपन इंट्रिंसिक सेमिकंडुक्टर्स गेतला आपन जर्मैनियम इलिकॉन इन इस प्यूर सेट तो हे काय जाले इंट्रिं सेमिकनुक्तर ृधिग हाथ तैंसी गोखचिवीटि इंक्रीज करके आपण काय आहे त्याला काय मनाएचे त्याला मनाएचे एक्स्ट्रीन सिक सेमिकंडक्टर और फोर्टीन ब्लाक हाव सेमिकंडक्टर तैचा मधे 13 ब्लोक ची इंपुरिटी आड़ केली तो बंतो आपलेगडए P-type semiconductor 15 ब्लोक ची आड़ केली तो बंतो N-type semiconductor कस सकाये तब गाख सेमी कंड़क्टर माधे 4 इलेक्रॉन असना 13 ग्रूप माझे 3 इलेक्रॉन आड़ केले माझे 1 इलेक्रॉन कमी आड़ केला एक इलेक्रन कमी एड़ केला तो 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 फोल डिवलफमेंट उते और तो यला जा पॉजीटिव असा ही मनुशक्तो तक ते पी टाइप जाला पॉजीटिव जो 15 टाइप चार डाइप चार उलेक्टाइप चार उलेक्टाइब हो थे 17 एक एक्स्ट्रा ElICES एक्स्ट्रा एड के ला में नीगेटीव नीगेटीव मोणोद दला अंडैप नचैड अश अपनाग प investigators p type and n तैब्द थाइब्द अक्यों अपला इन घसामपल क्यों फिप्टिन एक्टर र Toro अपला प्लान topics semiconductor okay all right about semiconductors and electrical properties तरसच आप लेक्ड़े आहे magnetic properties magnetic properties जाहे त्या मेजरी तीन टाइप चास्ताथ substance आप लेक्ड़े diamagnetic paramagnetic ferromagnetic water diamagnetic the substance which are weakly repelled weakly repelled by magnetic field कशा मुए तर दैंचा मदे अनपेर electron एक्जिस्स करतना ही सगय इलेक्ट्रों ची pairing जाले ले असते तर तेवा तो बनतो diamagnetic substance example required आहे MCQs मदे N2, F2, NaCl, H2O, benzene which of the following will be diamagnetic okay N2, F2, NaCl, H2O, benzene textbook मदले example sufficient आहे तैचा भाहरून as such तुम्हाला question विचातला जानार नाही है so don't worry second paramagnetic the paramagnetic मदे काया असना रहे ता आप लेक्ड़े असता अनपेर electron आणी अनपेर electron मुए काय होता तर दे गेट weakly attracted थोड़े फार अनपेर electron असतिल तर weakly attracted असता electron weakly attracted substances असता towards magnetic field तर ते जाले paramagnetic example महरून oxygen Cu2+, Fe3+, Cr3+, अनि lastly ferromagnetic काया है तर इथे खुब जास्ता प्रामानात अनपेर electron सासता अनि त्यामुए they get strongly attracted, खुब जास्ता attract होतात, magnet क्रे खुब जास्ता attract होतात plus ते permanently magnetize पन करूँ शोक्तों मंजे त्यानना आप magnet बनाउपन शक्तों आपन अशे substance आहेत अप लेगरे, ferrous, Fe, Cobalt, Nickel, GD and CrO2 okay, so that's it about chapter solid state in terms of theory एक परंताजा तुम्ही वीडियो बगितला आसेल तर नाव वी कैन से कि तुम्ही थेरी कवर के लिए हार वीडियो बगताना बाजुला टेक्स्टूक ओपन कराला मी संग इतला होता ओके नाव इतुन पूरे काय कराएचे तर अजुनेक वीडियो आपन बनाओ की बनाओ जाचा मदे वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट MCQs question discuss करो आता भगा तुम्ही जब बोर प्रिपेर करता है HSC साथी प्रिपेर करता है तर इथे खारी exercise आहे तो exercise तुम्हाले इंट्रेंस एक्जाम करता है CET समझा नीट साथी प्रिपेर करता है अप तु सर्टेन एक्सें थोड़ों हेल्प करें तीथे ज़से NCRT लागत थोड़ों फार हेल्प नक्किज होना रहा है ता CET प्रिपेर करता है तो you have to solve MCQs आणि MCQs ची एक शीट में तुम्हाला इथे प्रोवाइड के लिली हैसे लिंक मादे तुम्हाला शीट मियून जाइल कि वह यूँकान जॉइन टेलीग्राम ग्रूप तो त्या ग्रूप वर्थी पर्ण यू विल गेट सॉलिड स्टेट का MCQs शीट अनि त्यास सॉल्यूशन जा है ती में एक वीडियो मदे पोस्ट करें तो तुम्हीं तुम्हें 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 तो विडियो बगूशाबता है ठीक है तो दैट सिट पर धिस लेक्चर फिशीओ इन नेक्स लेक्चर जा चा मदे आपने डिसकस करना रहत अबॉड शॉल्यूशन इन सिंगल वीडियो